Laal Singh Chaddha को मैं लो एक्सपेक्टेशंस के साथ देखने गया था, पर किसी बेकार फिल्म को भी लो एक्सपेक्टेशंस के साथ देखते हैं तो वो भी टॉलरेबल लगने लगती है। But this is not the case with Laal Singh Chaddha. इस फिल्म हद से ज्यादा बोरिंग है और Forrest Gump के ब्रिलियंस के आसपास बिल्कुल भी नहीं है। जब Laal Singh Chaddha को अनाउंस किया गया था कि aamir Khan Forrest Gump का रीमेक बनाने वाले हैं, तभी लगा था कि Forrest Gump के सिमिलर इवन इंडिया में भी तीन चार फिल्म्स बन चुकी हैं। कोई मिल गया Forrest Gump और ईटी का मिक्स था और my name is Khan तो ऑलमोस्ट अनऑफिशियल रीमेक है Forrest Gump का। A character with different phases of life with real life incidents incorporated in between 2019 की भारत में शोकेस हो चुका है। और अगर Laal Singh Chaddha की टीम Forrest Gump को इंडियन सेटिंग में क्रिएट करने के लिए इतना एक्साइटेड थे तो एक बढ़िया स्क्रीन प्ले के साथ फिल्म को रिलीज करना चाहिए था। Atul Kulkarni को Laal Singh Chaddha लिखने में 10 साल लग गए थे, बट फिल्म देखकर लगता है कि Laal Singh Chaddha को Forrest Gump से बहुत लेजिली अडेप्ट किया गया है। फॉर एग्जाम्पल Forrest Gump में टॉम हैंक्स बस स्टॉप पर बैठे आसपास लोगों को अपनी कहानी सुनाते हैं और Laal Singh Chaddha में आमिर ट्रेन के सफर में। बट पठानकोट से चंडीगढ़ के ये ट्रेन की सफर की सेटिंग बिल्कुल बेकार लगती है और ट्रेन के कैरेक्टर्स जो आमिर की कहानी सुनते हैं क्रिंज से भरपूर लगते हैं। इस तरह से Forrest Gump के काफी सारे एलिमेंट्स Laal Singh Chaddha में इंडियन सेटिंग के साथ प्रेजेंट करे गए हैं जो Forrest Gump का एक सिर्फ सब स्टैंडर्ड वर्जन लगते हैं। Coming to the acting of the film, Laal Singh Chaddha को अगर ये कहा जाए कि ये one of the worst performed film है तो ये अंडरस्टेटमेंट बिल्कुल भी नहीं होगा। आमिर ने कैरेक्टर को बहुत ही ज्यादा अंडर प्ले किया है और वो पूरी फिल्म में सिर्फ दो तीन एक्सप्रेशन या फिर एक ग्रांटिंग साउंड देते रहते हैं। ठीक है, the character was not a smart person और वो शायद एक पर्टिकुलर वे में एक्सप्रेस करता होगा, बट आमिर की डायलॉग डिलीवरी और बॉडी लैंग्वेज भी इफेक्टिव नहीं लग रही थी। कुछ साल पहले रिलीज हुई दंगल में आमिर ने कैरेक्टर के नुआंसेस बिल्कुल सही तरह अडेप्ट किए थे, बट Laal Singh Chaddha का आमिर का ये परफॉर्मेंस शेयर डिसअपॉइंटमेंट है। Mona Singh के कैरेक्टर से मदरली इंस्टिंक्ट्स इमोट नहीं हो पा रहे थे, उनके कैरेक्टर को कुछ ज्यादा धाकड़ टाइप प्रेजेंट किया गया था और यहाँ राइटिंग की फॉल्ट्स मान सकते हैं। पांच सात साल के बच्चों से अच्छी एक्टिंग एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं, बट अच्छे डायरेक्शन और एडिटिंग की वजह से उनकी परफॉर्मेंस बेटर शोकेस हो सकती है और फिल्म इधर भी फेल हो जाती है। फिल्म के टॉप परफॉर्मर है Naga Chaitanya and he left impact in a small role too, और अपने इतने सीनियर आमिर के सामने ही kept stealing every scene they were in together. थोड़ा बहुत मानव विज का भी परफॉर्मेंस ठीक ठाक था। Coming to Kareena Kapoor character Rupa, Forrest Gump में Jenny's character was played by Robin Wright. It is one of the most hated female characters in the history of cinema, but it was written extremely well. इस कैरेक्टर का पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर सब मेस्ड अप होता है। Rupa from Laal Singh Chaddha lacked characterization and it was not presented well too. और इसमें एक्टिंग और डायरेक्शन दोनों का फॉल्ट है। Forrest Gump का one of the best scenes है तब जेनी अपने पुराने घर पर पत्थर फेंकते फेंकते रोने लगती हैं। इस तरह का Laal Singh Chaddha में भी एक सीन है जहां करीना एक आदमी को डंडा मारते मारते रोने लगती हैं। उस सीन में करीना से ना डंडा ढंग से उठाया जा रहा था और ये Forrest Gump के सीन की सिर्फ पैरोडी लगता है। Kareena is a fantastic actress, but 2012 के बाद it feels like She is not interested in performing anymore. Director Advait Chandan के पास Forrest Gump के विजुअल रेफरेंसेस थे, बट उसके बाद भी फिल्म का एग्जीक्यूशन एकदम सब स्टैंडर्ड है। वो 1990s और 2000s का एटमॉस्फेयर भी क्रिएट नहीं कर पाए और इतना स्ट्रॉन्ग इमोशनल कंटेंट होने के बाद भी the film lacked heart warming sequences. Film में 1984 के राइट्स का सीन, जब लाल की मां उसे बचाने के लिए उसके बाल काट देती हैं, ये फिल्म का स्ट्रॉन्गेस्ट सीन होना चाहिए था, बट इस सीन में हॉरर और इमोशनल एलिमेंट दोनों ही मिसिंग थे। The cinematography of Laal Singh Chaddha is fine और कुछ सीन से पिंड का अच्छा फील आता है, पर म्यूजिक डिसअपॉइंटिंग है, specially the background score. The pacing of the film is also slow. चलो स्लो पेसिंग तो आयरिशमैन की भी थी, पर Laal Singh Chaddha का हॉरेंडस डायरेक्शन, स्क्रीन प्ले और एक्टिंग आपको सिर्फ सुलाने का प्लान करती है। और अगर मैं ये फिल्म घर पर देख रहा होता तो फिनिश नहीं कर पाता और शायद पहले आधे घंटे में ही बंद कर देता। Forrest Gump में स्टार्टिंग में उड़ते हुए फेदर वाला सीन वाज ब्यूटीफुल, पर Laal Singh Chaddha का वो पहला ही सीन आपको फिल्म की मीडियोक्रिटी का अंदाजा दिला देता है। तो इस हफ्ते की दो बड़ी रिलीजेस में Laal Singh Chaddha तो इंप्रेस नहीं कर पाई, बट फिल्म आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो please press the like button below and subscribe to the channel for supporting us as well. Thanks for watching and take care.